अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel Exploring Literature. So इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे व्हाट इज़ Utilitarianism, ठीक है। इसकी थ्योरी को डिस्कस करेंगे कि ये थ्योरी बेसिकली है क्या, इसकी explanation को और कुछ एग्जांपल्स को भी देखेंगे कि बेसिकली Utilitarianism क्या कहती है। सो, अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो Utilitarianism एक वो थ्योरी है जो बताती है कि वो एडवोकेट करती है एक्शंस दैट फॉस्टर्स हैप्पीनेस और pleasure and oppose actions that cause harm और अनहैप्पीनेस। तो बेसिकली सिंपली अगर इस थ्योरी को देखा जाए तो इस थ्योरी का मतलब है कि जो चीज़ आपको खुशी दे वो आपको करनी चाहिए और जो आपको खुशी ना दे, जिसमें आपको लगे कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा सैडनेस है, ग्रीफ है, लॉस है, तो आपको चाहिए कि उस तरफ आप ना जाएं, ठीक है। अगर आप इन सिंपल वर्ड्स इसको देखें तो उसका मतलब है कि maximum pleasure and minimum pain, ठीक है। जब आप कोई काम करने लगो, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग अगर आप कोई काम करने लगो तो उसकी आप सबसे पहले देख लो कि उसके कॉन्सिक्वेंसेस जो आएंगे उसमें आपको कितना प्लेजर मिलेगा, कितनी खुशी मिलेगी और कितनी तकलीफ होगी, ठीक है। और तो अगर उसके अंदर पेन जो है वो टेन परसेंट है, ठीक है, और जो प्लेजर है वो ट्वेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है, तो आपको उसको अडॉप्ट कर लेना चाहिए, ऑप्ट कर लेना चाहिए। इसके अंदर कहा जाता है कि ये प्लेजर और पेन का प्रिंसिपल है, इस थ्योरी को प्लेजर और पेन प्रिंसिपल कहा जाता है, ठीक है, कि आपने कैसे कैलकुलेट करना है, ठीक है। ऑल्सो के happiness is the basic standard of determining in Utilitarianism theory what is morally good and bad. In this theory moral society is referred to as the society in which every individual lives happily. इसके अंदर ये कहा जाता है कि सोसाइटी के अंदर इस थ्योरी के अकॉर्डिंग मॉरल सोसाइटी वो है, मॉरली गुड सोसाइटी वो है जिसके अंदर हर इंडिविजुअल खुशी से रह रहा है और उसको कम तकलीफ है और ज़्यादा खुशी है, ठीक है। तो प्लेजर और पेन जो है वो लिंक्ड करता है पीपल के एक्शंस के साथ कि वो क्या चीज़ जो होती है, उनके जो एक्शंस हैं, उनका तर्ज अमल जो है वो इससे लिंक्ड है कि लोग कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं और जो वो डिसीजन ले रहे हैं उसके कॉन्सिक्वेंसेस प्लेजर के होंगे या पेन के होंगे। अगर इसकी explanation पढ़ें तो हमें पता चलता है कि इसके अंदर हेडोनिस्टिक कैलकुलस है। अब हेडोनिस्टिक कैलकुलस क्या होती है? बेंथम जो है वो बिलीव करते हैं कि जो हेडोनिस्टिक कैलकुलस का मतलब ये होता है कि बेंथम ने ये बताया था कि जब आप कोई भी डिसीजन लेने लगते हो, ठीक है, तो कोई भी बंदा कैलकुलेट कर लेता है, कोई भी डिसीजन लेने से पहले, कोई फैसला करने से पहले, कोई काम करने से पहले, कोई बिजनेस स्टार्ट करने से पहले, वो ये चीज़, इस चीज़ का फैसला ले लेता है कि जब मैं कैलकुलेट करूँगा कि मेरी इस काम के अंदर के रिजल्ट्स के रिजल्ट्स जो हैं वो क्या निकलेंगे, क्या वो कैलकुलस करने के बाद, कैलकुलेट करने के बाद प्लेजर का पलड़ा ज़्यादा भारी होगा या पेन का पलड़ा जो होगा वो ज़्यादा भारी होगा। तो अगर प्लेजर का ज़्यादा है तो वो डिसीजन आप ले लें, और अगर पेन का ज़्यादा है तो मत लें, ठीक है। तो बेंथम के according, Bentham believes that laws were lengthy, unclear and hard to understand, hence he created simple, concise and easy to understand law through utilitarianism. Obviously जब आप लॉ मेकिंग करते हो तो आप इसके अंदर इंडिविजुअल्स को देखते हो, कम्युनिटी को देखते हो, सोसाइटी को देखते हो, स्टेट्स को देखते हो, तो उसके अंदर आप लोगों की खुशी और नाखुशी को देखते हो, ठीक है। तो बेंथम ने लॉ मेकिंग का काम भी आसान कर दिया। अब एक और चीज़ है कि in government, political and social economic जो इश्यूज होते हैं या सोशल इकोनॉमिक जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, a good legislator must be able to gauge maximum happiness for people. Obviously जब लॉ मेकिंग होती है तो लोगों के बारे में सोचा जाता है कि लोगों को इससे एंड में क्या फ़ायदा होगा, उनको आया खुशी मिलेगी या गमी मिलेगी इसके अंदर। अगर देखा जाए पनिशमेंट के प्रिंसिपल के ऊपर, तो पनिशमेंट के अंदर भी यूटिलिटेरियन एंड होता है। अकॉर्डिंग टू बेंथम, जो भी क्राइम करता है, क्रिमिनल जो भी होता है, जो क्राइम कमिट करता है, वो ये बात सोच कर करता है कि अगर मैं क्राइम करूंगा तो इसमें मुझे कितना फ़ायदा हो रहा है और कितना नुकसान, कितनी खुशी मिल रही है और कितना गम मिल रहा है। उसके बाद वो, वो भी हेडोनिस्टिक कैलकुलस करने के बाद कोई भी क्राइम कमिट करता है। अगर वो चोरी करेगा तो वो ये देख लेता है कि उसकी कॉन्सिक्वेंसेज जो होंगे उस चोरी के वो क्या निकलेंगे। उसको उससे फ़ायदा तो हो रहा है कि वो चोरी करेगा, उसके बाद बहुत सारा सामान आ जाएगा और कुछ अर्से के लिए वो जेल चला जाएगा, ठीक है। तो वो पेन जो होती है वो बेसिकली अपोज हो जाती है अगर आपको प्लेजर ज़्यादा है। अब पेनॉप्टिकन प्रिजन का कॉन्सेप्ट भी बेंथम ने दिया था, जिसके अंदर एक गार्ड होता है, गार्ड होता है जो बेसिकली हर वक्त इस प्रिजन के अंदर आपको आपकी जायज़ा ले रहा होता है, लेकिन आपको पता नहीं होता। जो भी क्रिमिनल होता है उसका जायज़ा लिया जा रहा होता है, लेकिन इस प्रिजन के अंदर गार्ड जो होता है वो बहुत ऊपर कहीं जाकर बैठा होता है और वो देख रहा होता है कि क्रिमिनल की एक्टिविटीज़ क्या हैं पूरे दिन की, ठीक है। तो बेसिकली इसने ये कॉन्सेप्ट भी दिया था, ये कॉन्सेप्ट इसके साथ बेशक नहीं जा रहा, लेकिन फिर भी पनिशमेंट के अंदर उसने ये कॉन्सेप्ट दिया था कि अगर कोई भी क्राइम कर रहा है तो वो ये प्लेजर और पेन के प्रिंसिपल को कैलकुलेट कर लेगा, फिर क्राइम कमिट करेगा। ऐसा नहीं है कि फ़ौरन से वो क्राइम कमिट कर लेगा, ठीक है। तो जो भी क्रिमिनल होता है उसको ये बात पता होती है कि जब वो क्राइम कमिट करेगा तो वो जेल भी जा सकता है, लेकिन उसका ग्रेटेस्ट गुड ज़्यादा है, ठीक है, बैड कम है लेकिन गुड ज़्यादा है, तब भी उसने क्राइम कमिट किया। और हम भी अपनी डेली रूटीन में जो भी काम करते हैं उसके अंदर प्लेजर को ज़्यादा देखते हैं और पेन को कम देखते हैं, ठीक है। तो प्लेजर अगर ज़्यादा है, पेन कम है, लेकिन बेशक पेन एक परसेंट भी कम है प्लेजर से, तो बेस वो जो होगी वो यूटिलिटेरियन थ्योरी होगी, ठीक है, उसके अंदर आपको फ़ायदा ज़्यादा है। So that's all from my side. अगर आपको कोई भी मसला है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं, या कुछ ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड भी कर सकते हैं। So please like, subscribe and share my channel. Thank you so much.